हैपी न्यूएर प्रेंट्स और आप सब कैसी हैं आप सब अच्छी होंगे और आज न्यूएर का फर्स टे है तो आप सब की फैमली को मेरी तरफ से हैपी न्यूएर तो आज मैंने फर्स टे पर ये भाजरी के ठेकवे बनाए हैं तो आप लोग पताएगा कि आप लोग को मेर यह ठेकवे की रेसिपी कैसी लगी और ठेकवे ठंडी में बना के खाईए और ठंडी को दूर भगाईए ठंडी में यह पहुती फायदे मंद है तो आप लोग इसको एक बास जरूर ट्राय करिए और खाईए खुद भी खाईए सब को खिलाए चलिए फिर मैं ठेकवे बनाने जा रहे हैं तो तेखिए मैंने ठेकवे बनाने के लिए क्या क्या लिया है तो मैंने यहां पर पासरे का आटा है एक कटूरी पाउल है मेरा और एक बाउल से थोड़ा कम है तो जितना मेरा आटा है उतना ही मैंने गोड़ ले रखा है तो एक एजी आटा है एक एजी दार में नई लाइची ली है और आधी कंटूरी तिल और पानी फिर में पानी और गुर्टाल कर इसको पका लूँगी जार में पानी खुर्टाल कर वाइची कंटूर में भाइची लीवार कर आधी क === झाल झाल तो ये देखिए मेरा गोड़ और पाड़ी पक्के अच्छे से तयार हो गया हमको इसको चास्तनी नहीं बनाना है बस इसको अच्छे से पका लेना है और फिर मैं इसे चलनी में चाल लोगी कि इसमें जो भी कच्छड़ होगा तो वो निकल जाएगा क्योंकि गुड़ में थोड़ा बहुत गंदिगी भी रहती है तो इसलिए मैं इसको चलनी से चाल लोगी और उसके बाद फिर मैं इसे थोड़ा ठंडा होने दूँगी वरना इतना गरम में बनाएंगे आटा लगाएंगे तो हाथ जल जाएंगे तो मेरा हलका गुंगुना है अभी तो मैं अब आटा लगा लेती हो तो जो मैंने अईलाइची लिए इसको मैं कोट ली हूँ उसका चुरा बना ली हूँ और फिर ऑफिर जो तिल भी मैं इसी के मिक्स कर दोंगी तो अच्छे से मिक्स करने के ।बाद गोड़ का जो सिरा बनाया था थो थोड़ा-थोड़ा क इसका लगा लेती हूँ और मैंने थोड़े से तिल बचा लिये हैं बात में जब मैं ठीक वे बनाऊंगी तो उसको थोड़ा सा उपर से लगाने के लिए मैंने थोड़े तिल बचा लिये हैं रख देना बच्छा लिये सुस्ष्द के सिर्म लिये मैंने सिर्माइं ट से छिल रख भीप्ड़ेश में परеспेंक का लिये हैं ऐसे से आटला में चारा थो प्राइब आदा हुआ है इसको कर लूँगी ऐसे ही और फिर इसके उपर में तिल लगा लूँगी बस फिर मैं इसी तरह किसे अपने सारे ठिकवे बना के और फ्राइग कर लूँगी तो अब लोग देखें कर दो कर दो शारे पिर में आप कर दो, रे बना किवे बना किमाश्ना हुआ न वक्तर । कर दो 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 झाल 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 झाल